हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं Bilal Akhtar एक बार फिर आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप सभी जानते हैं और सभी को पता है कि क्षेत्र में सबसे ज़्यादा जो क्यूरियोसिटी पैदा हो रही थी, जो जिज्ञासा हो रही थी, वो ये जानने की हो रही थी कि टिकट किस पार्टी से किसको मिलेगा टिकट, क्योंकि जैसे कि आप सभी जानते हैं धौलाना विधानसभा में अभी पार्टी में कुछ फेरबदल भी हुए हैं, जैसे कि कुछ प्रत्याशियों ने अपनी पार्टी छोड़कर दूसरी पार्टी ज्वाइन करी है, तो किसी ने कोई छोड़कर कोई, तो उस पर बाद में बात करेंगे, पहले बात करते हैं टिकट की। तो जैसा कि सभी पार्टियों ने, ज़्यादातर पार्टियों ने क्लियर कर दिया है कि उन्हें टिकट किस प्रत्याशी को देना है, किस प्रत्याशी को अपने टिकट के साथ मैदान में उतारना है। तो अगर बात करें सपा और राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन की, तो उन्होंने अपना भरोसा जताया है विधायक असलम चौधरी पर, और उन्होंने अपना टिकट देकर सपा और राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन ने असलम चौधरी को टिकट देकर मैदान में उतारा धौलाना विधानसभा से। तो आपको क्या लगता है, क्या वो कामयाब हो पाएंगे या वो कितनी वोट ले पाएंगे, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और दूसरा जो सबसे बड़ी लोगों में जिज्ञासा थी वो थी भाजपा को लेकर कि भाजपा किसको मैदान में उतारेगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रत्याशी जो थे वो भाजपा से चाह रहे थे कि हमारा टिकट भाजपा से हो, क्योंकि भाजपा से कई कई प्रत्याशी अपनी ताकत आजमा रहे थे कि टिकट हमारा हो, टिकट हमारा हो। भाजपा ने भी अपना टिकट क्लियर कर दिया है और भाजपा ने भरोसा जताया है धर्मेश सिंह तोमर पर, जो कि आपको कटिंग आपकी स्क्रीन पर दिख जाएंगी, धर्मेश सिंह तोमर के कन, टिकट कंफर्मेशन की भी और असलम विधायक के टिकट कंफर्मेशन की भी। तो
आज धौलाना से धर्मेश तोमर, हापुड़ से विजयपाल।
तो मैं आपको बता दूं, भारतीय जनता पार्टी के जो लाइन में थे टिकट के लिए वो बहुत सारे कैंडिडेट थे, लेकिन सभी को पीछे हटाकर धर्मेश सिंह तोमर पर भाजपा ने अपना विश्वास जताया है। तो उस विश्वास पर कितने खरे उतरेंगे धर्मेश सिंह तोमर, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या वो विधायक बन पाएंगे या फिर से यूपी में बीजेपी आ पाएगी, तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और और अगर बात करें बीएसपी यानी बहुजन समाज पार्टी की, तो बहुजन समाज पार्टी ने अभी तक जो लग रहा है और जिसकी उम्मीद है होगा भी वही, अपना भरोसा बासित प्रधान पर जताया है और बासित प्रधान को कैंडिडेट बना के वो धौलाना विधानसभा में उतारेंगी। उनका भी आप हमें बताइएगा कि क्या लगता है आपको, क्या वो विधायक बन पाएंगे। एक और बड़ी खबर धौलाना विधानसभा से, हाजी मंसूर जो कि पहले बसपा से प्रत्याशी थे वो A I M I M में चले गए थे, अब फिर अब फिर लौट कर वो बसपा में ही आ गए हैं। आप इसका सबूत देख सकते हैं हमारी स्क्रीन पर जो चल रहा है, इसका ये इसका प्रूफ है। ये बासित प्रधान की आईडी से पोस्ट की गई है, जिसमें कि वो बासित प्रधान और हाजी मंसूर जी आपको साथ में दिख रहे होंगे, और जो उस पर कैप्शन लिखा है वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो मैंने पहले इस वीडियो के स्टार्टिंग में भी कहा था कि धौलाना विधानसभा में फेरबदल चल रही है कुछ पार्टियों की, तो देखते हैं और पार्टी जैसी क्लियर करती है हम आपको जल्द बताएंगे। अगर बात करें सपा और राष्ट्रीय लोकदल के गठबंधन की, तो उन्होंने भी असलम विधायक को जो जन यानी कि जो पहले से विधायक हैं और धर्मेश तोमर जो पूर्व विधायक रह चुके हैं 2012 से 17 के बीच में, तो क्या लगता है आपको किसकी होगी जीत, भारतीय जनता पार्टी या समाजवादी पार्टी या और जिस और भी बहुत सारी पार्टियां जो उनकी टिकट क्लियर कर रही हैं, जैसे जिसकी भी खबर मिलेगी हम आपको ज़रूर बताएंगे। अगर आपको ये खबर पसंद आ रही हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो करना लाइक और शेयर करना, और फेसबुक पेज पे देखने तो फेसबुक पेज को भी फॉलो करना है। धन्यवाद।